उम्र दराज मांग के लाए थे चार दिन, दो आरजू में कट गए, दो इंतज़ार में। पूरी ज़िंदगी हम कल के इंतज़ार में जीते हैं। कल कुछ अच्छा होगा इस आशा उम्मीद में जीते हैं और ऐसे ही जीवन बीत जाता है। हमारे हाथ से समय फिसल जाता है, तब जाकर हमें एहसास होता है कि जीवन तो वर्तमान में है। इस वक्त पल पल जीना ही अनंत संतुष्टि की ओर ले जाता है। खुश होना, हमारी खुशी किसी कारण पर टिक जाती है कि कल कुछ ऐसा होगा तब हम खुश रहेंगे। संतों विद्वानों की कहावत है, मूर्ख व्यक्ति ही दूसरों पे हंसते हैं, बुद्धिमान तो खुद पर हंसते हैं। यह चीन के तीन हंसते हुए चीनी बुद्ध भिक्षु के नाम से प्रसिद्ध है, जिन्हें आज दुनिया में Three laughing monks, तीन हंसते हुए बुद्ध के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये तीनों चीनी भिक्षु ने मुंह से कभी एक शब्द नहीं बोला, आजीवन मौन रहे, ना कोई शिक्षा देते थे ना कोई उपदेश देते थे, बस सिर्फ हंसते ही रहते थे। इस तरह हंसते कि मानो हंसना इनकी जिंदगी का उद्देश्य था। इन तीन महान भिक्षुओं के लिए इनकी हंसी ही इनका तप और साधना थी, हास्य ही इनका ध्यान साधना थी। एक दिन ये तीन भिक्षु भ्रमण करते हुए एक गांव में बाजार के बीचों बीच पहुंचे और वहां खड़े होकर जोर जोर से हंसने लगे। वहां के लोग शुरू शुरू में उन्हें हंसता हुआ देखकर हैरानी भरे भाव से देखने लगते थे, लेकिन जब वह रोज उन्हें जोर जोर से हंसते हुए देखते तो वह खुद भी अपनी हंसी नहीं रोक पाते और वह भी उन बौद्ध भिक्षुओं के संग हंसने लगते, क्योंकि वो बौद्ध भिक्षु दिल खोलकर हंसते थे। उनके हंसने का अंदाज ही ऐसा होता कि हर कोई उस वक्त तक अपने तमाम दुख व परेशानी को भूलकर हंसने पर मजबूर हो जाता था, बस उन्हें देखता ही रहता। जो आजीवन हंसते ही रहे, उनकी आभा मंडल ऊर्जापूर्ण और जीवंत थी। ये तीनों आदमी सचमुच बहुत सुंदर थे, हंसते और इनके पेट हिलते जाते थे। फिर यह बात संक्रामक बन जाती और दूसरे हंसना शुरू कर देते थे। जो भी इनके आसपास होता एक दिव्य शीतलता महसूस करता और तनाव मुक्त होकर हंसने लग जाता। देखते ही देखते कुछ दिनों में भिक्षुओं के साथ हंसने वालों की भीड़ बढ़ने लगी। यदि कोई कहता कि कुछ कहो हमसे, तो वे बिना कुछ कहे ही हंस देते, बिना कुछ कहे कहे ही सब कुछ बोल देते थे। जबकि अभी थोड़ी देर पहले यह जगह कुरूप और अव्यवस्थित थी। वहाँ के लोग केवल पैसे के बारे में, धन के बारे में लोभ, यही एकमात्र का वहाँ का एनवायरनमेंट था, वातावरण था। हर तरफ अचानक से ही तीनों पागल आदमी आ पहुँचते और हंसने लगते। सारे बाजार की गुणवत्ता ही बदल जाती।
अब तक चारों तरफ सिर्फ ग्राहक ही होते और तुरंत इन हंसते हुए भिक्षुओं के आने के बाद वहाँ के लोग खरीदने बेचने जो भी आते वह सब कुछ भूल ही जाते। किसी को लोभ की फिक्र नहीं रहती, किस, किसी को कुछ खरीदना बेचने का ख्याल ही भूल जाता और सभी उन भिक्षुओं को देखकर हंसने लग जाते। वह भिक्षु हंसते रहते और नाचते रहते। इन तीन पागल आदमियों के आसपास कुछ पलों के लिए एक नई दुनिया का द्वार ही खुल जाता। एक दिन यह हंसी गांव के लगभग हर इंसान के चेहरे पर खेलने लगी। पूरा गांव तीन हंसते हुए भिक्षु के नाम से प्रचलित हो गया। ये वो पल था जब तीन भिक्षु बहुत दिनों बाद किसी गांव में आए थे। इन भिक्षुओं की हंसी ही उनकी प्रार्थना हो गई थी, क्योंकि वो किसी से एक शब्द नहीं बोलते थे, वो बस हंसी का माहौल बना देते थे। पूरे चीन में इनको प्यार और इज्जत मिलने लगी। फिर एक दिन ऐसा भी आया जब एक गांव में तीनों भिक्षु में से एक भिक्षु की मृत्यु हो गई। वहां जैसे ही गांव के लोगों को ये बात पता चली तो गांव के लोगों की भीड़ जमा होने लगी, ये देखने के लिए कि दो बाकी भिक्षु अब किस तरह रिएक्ट करेंगे, किस तरह प्रतिक्रिया करेंगे, इस वक्त उनकी मनोदशा क्या होगी। सब यह देखने के उत्सुक थे। जरूर आज वह उदास होंगे, आज हम जिंदगी में पहली बार बाकी दोनों भिक्षुओं को रोता हुआ देखेंगे। अब सब लोगों का यही मानना था। लेकिन जब धीरे धीरे लोगों की भीड़ उन भिक्षु के पास जमा होने लगी, जरूर आज वो भी उदास होंगे, आज हम जिंदगी में पहली बार बाकी दोनों भिक्षुओं को रोता हुआ देखेंगे। अब सबका मानना, सब लोगों का मानना यही था। लेकिन जब धीरे धीरे लोगों की भीड़ उन भिक्षुओं के पास जमा होती गई, वहाँ का दृश्य देख सभी गांव के लोग दंग खड़े हो गए, क्योंकि बाकी दो भिक्षु जमीन पर पड़े तीसरे भिक्षु की मौत पर जोर जोर से हंस रहे थे, लगातार बस हंसते ही जा रहे थे। भीड़ में खड़े एक व्यक्ति ने जिज्ञासापूर्ण पूछ ही लिया कि ऐसे समय में आप उदास होने के बजाय हंस क्यों रहे हैं। हालांकि वहां खड़ा हर व्यक्ति भी यही जानना चाहता था। यह पहला समय था जब उन हंसने वाले भिक्षु में से एक ने चुप्पी तोड़ी और शब्दों से जवाब दिया कि हम इसलिए हंस रहे हैं क्योंकि जब हम इस गांव में आ रहे थे तब इस भिक्षु ने हमसे शर्त लगाई थी कि कौन हम तीनों में से बाकी दो को हराकर हंसते हंसते पहले मरेगा। यह भिक्षु जीत गया। भिक्षु की यह बात सुन वहां मौजूद सभी लोग भावुक हो गए। हम तीनों सदा ही सोचते रहते थे कि सबसे पहले कौन मरेगा। यह आदमी जीत गया और हम हार गए। सारी जिंदगी हंसते रहे इसके साथ।
तो हम उसे अंतिम विदाई किसी और चीज़ के साथ कैसे दे सकते हैं? हमें हंसना ही है, हमें आनंदित होना ही है, हमें उत्सव मनाना है। यही एकमात्र विदाई संभव है उस व्यक्ति के लिए जो जीवन भर हंसता रहा। और यदि हम नहीं हंसते तो वह हम पर हंसेगा और सोचेगा, अरे ना समझो मैं तो तुम फिर फंसे जाल में। हम नहीं समझते हैं कि वह मर गया है। हंसी कैसे मर सकती है, जीवन कैसे मर सकता है। इसके बाद रीति रिवाजों अनुसार जैसे अंतिम क्रियाक्रम किया जाता है उसी तरह किया गया, जैसे मृत शरीर को धोना, उसके कपड़े बदलना, उनको जलाना इत्यादि जो भी अंतिम संस्कार में करते हैं वही सब करने की व्यवस्था चल रही थी। जैसे ही मृत शरीर के कपड़े बदलने की बारी आई तो दोनों भिक्षु में से एक भिक्षु ने कहा कि उनके कपड़े मत बदलो, क्योंकि मरने से पहले इस भिक्षु ने कहा था कि मैंने कभी किसी गंदगी को अपने हंसी की मदद से अपने अंदर नहीं आने दिया, इसलिए मरने पर मेरे कपड़ों को मत बदलना। इस तरह उस भिक्षु के शरीर को बिना कपड़े बदले हुए ही जलाने के लिए लकड़ियों पर रख दिया गया। जब उसकी चिता जलाई गई तब कुछ अजीब सा हुआ, सभी चौंक गए। चिता से कुछ पटाखे फटने की आवाज़ आई और देखते ही देखते वहां चारों तरफ चिता से निकलकर खूबसूरत रंग बिरंगी रोशनी सी छा गई। वह दृश्य इतना चमत्कारिक था जिसे देख वहां मौजूद कोई भी व्यक्ति अपनी हंसी को रोक नहीं पाया। इस तरह वह भिक्षु मरने के बाद भी लोगों को हंसा गया। बाद में पता लगा कि मरने वाले भिक्षु ने अपने कपड़ों में कुछ पटाखे छुपा रखे थे। जब वह पटाखे अग्नि के संपर्क में आए तो वहीं पर फटकर रंग बिरंगे रंगों से चारों ओर फैल गए। यह देखकर दोनों भिक्षु ने कहा, मित्र तुम बहुत चालाक और महान निकले, एक बार फिर से तुमने हमें हरा दिया। तुम्हारे द्वारा दी गई ये हंसी दुनिया में सबसे खूबसूरत और आखिरी हंसी के नाम से जानी जाएंगी। ये तीन हंसते हुए भिक्षु की कहानी हमें यह सिखाती है कि हमारी खुशी कल कुछ मिलेगा इस बात पर टिकी है। हम कल की उम्मीद में इस आशा में जीते हैं कि कल हमारे मन की योजनाओं के अनुरूप कुछ होगा, तब हम खुशी से सुख में जिएंगे। अधिकांश मामले में मन मुताबिक योजनाएं असफल हो जाती है और हम निराश दुखी महसूस करने लगते हैं। कल के इंतज़ार में आज हंसना खुश होना भूल जाते हैं। जिंदगी तो चार दिन की है, जब समय बीत जाता है, हाथ कुछ नहीं आता, तब एहसास होता है क्या पाया और क्या गवाया। दोस्तों, इन तीन भिक्षुओं के जीवन की इस घटना से हमें यह सीख मिलती है कि जीवन में हास्य ईश्वर द्वारा दिया गया एक खूबसूरत वरदान है। इसे खुलकर जीना और हंसना सीखना चाहिए। हंसने से आप वर्तमान क्षण में बिना कोशिश के एक झटके में आ जाते हैं। एक क्षण के लिए सारे तनाव समाप्त हो जाते हैं। आपकी जीवन ऊर्जा तत्क्षण रूपांतरित हो जाती है।
हंसने से आपके जीवन में एक संतुष्टि, एक भरा पूरा पोषण होने लगता है। मानसिक बीमारी का एक ही इलाज है, मात्र आपकी प्राणों से निकली हुई एक हंसी। हंसने से शरीर अपने आप स्वस्थ हो जाता है और बीमारियां दूर दूर तक नहीं फटकती। जीवन में किसी भी तरह के तनाव से मुक्त होने का यह सबसे उत्तम तरीका है, क्योंकि दिल से निकली हंसी मन को सकारात्मक ऊर्जा से भर देती है। अगर अपने जीवन में चमत्कारी बदलाव देखना चाहते हैं, समय की बर्बादी किए बिना अभी से हंसना शुरू करें। रोज रात सोते वक्त और रोज सुबह उठते वक्त अपने चेहरे पे मुस्कुराहट लाएं और हंसते हंसते ही निद्रा में प्रवेश करें और हंसते हंसते ही सुबह, एक दिन ऐसी सुबह जरूर होंगी कि बिना कोशिश किए आप अपने आप हंसते हुए सुबह उठेंगे। हंसी आपके प्राणों में फैल जाएगी और आपका जीवन बिना कोई कारण से आपका जीवन सकारात्मक और खुशियों से भरा हुआ होगा। दोस्तों, यह कहानी से आपको जो भी सीखने मिला कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कीजिए और अपने प्रियजनों को शेयर करना ना भूलें। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नए किस्से कहानी के साथ, तब तक शुभेच्छा।